Hello students, I am Professor Neeta Fulchand Gaikwad. Welcome back in our free education channel EnglishMaster. So बच्चों, thanks a lot for your love and support to our EnglishMaster channel. Keep supporting, do like, share, subscribe our channel. जैसे कि हमने daily use sentences to SpeakEnglish with Hindi की सीरीज लॉन्च की है, उसमें मैंने मोस्ट ऑफ द लेक्चर्स पढ़ाकर अपलोड कर दिए हैं। Please check the link below in the description box. ऊपर आई बटन पे भी आपको वो लिंक देखने के लिए मिल जाएगा। एंड आज का ये हमारा स्पेशल लेक्चर रहेगा 100 प्लस डेली यूज सेंटेंसेस, जो आज के इस सेशन में हम कवर अप करने वाले हैं, which will help you to improve your English communication skill as well as you will be fluent in English language. So फराटेदार English अगर बोलनी है तो ये सेंटेंसेस आपको आने ही आने चाहिए। So be with us and let's start for today's session. So देखिएगा बच्चों, जैसे कि अगर आपको कहना है आप क्यों तकलीफ करते हैं, क्या कहना है, आप क्यों तकलीफ करते हैं, तो उसके लिए आप इंग्लिश में कैसे बात करेंगे? Please don't bother. What you can say that, please don't bother. Please don't bother यानी कि आप क्यों तकलीफ करते हैं। अगर आपको कहना है इसमें कोई तकलीफ नहीं, सो उसके लिए आप क्या बोलोगे इंग्लिश में? There is one sentence, this is no trouble at all. No trouble at all यानी कि इसमें कोई तकलीफ नहीं। जैसे कि अभी नेक्स्ट वाला हम सेंटेंस देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, आप कितने अच्छे हो। अगर आपको किसी को कहना है कि आप बहुत अच्छे हो या फिर आप कितने अच्छे हो, तो आप कहोगे so nice of you. What you can say? So nice of you. If you want to say यह काफी है, तो आप क्या कहोगे? This is sufficient. Sufficient यानी कि काफी होना। This is sufficient यानी कि यह काफी है। अगर आपको कहना है माफ कीजिए, तो आप क्या कहेंगे? Please excuse me. If you want to say तकल्लुफ मत कीजिए, तो आप क्या कहेंगे? Don't be formal. Don't be formal. If you want to say बुरा मत मानना, अगर आपको किसी को कहना है कि बुरा मत मानिए, तो आप कहेंगे डोंट माइंड. डोंट माइंड यानी कि बुरा मत मानना। अगर आपको कहना है आराम से बैठिए, सो आप कैसे बोलोगे? That is please make yourself comfortable. Please make yourself comfortable यानी कि आप आराम से बैठिए। अंदर जाने का रास्ता, अंदर जाने के रास्ते के लिए इंग्लिश में क्या कहते हैं? That is entrance. Entrance यानी कि अंदर जाने का रास्ता। और बाहर जाने के रास्ते को क्या कहते हैं? एग्जिट। एंट्रेंस यानी अंदर की तरफ, एग्जिट यानी बाहर की तरफ। ये आपको ध्यान में रखना है। अगर आपको कहना है कि विश्राम गृह जहाँ पर आप रेस्ट कर सकते हो, तो उसे इंग्लिश में कहते हैं वेटिंग रूम। क्या कहते हैं? Waiting room.
अगर आपको कहना है कि फोटो लेना मना है, ठीक है, ये मोस्ट प्रोबेबली जो सेंटेंस रहता है, आप अगर जू में जाते हो या फिर किसी ऐसी जगह पे जाते हो कि जहाँ पे फोटो लेना मना है, तो वहां पे ऐसा लिखा होता है that is photography is prohibited. Photography is prohibited यानी कि इसका मतलब होता है कि यहाँ पर फोटो लेना मना है। <clears throat> आगे स्कूल है तो इसके लिए आप कैसे कहोगे that is school ahead. What you can say that is school ahead. अगर आपको कहना है कि रास्ता बंद है तो आप क्या कहोगे that is road is closed या फिर रोड क्लोज्ड यानी रास्ता बंद है। If you want to say कि धूम्रपान ना करें तो आप कहोगे that is no smoking. What you can say that is no smoking. ये कुछ वर्ड्स रहते हैं जो पर्टिकुलरली पब्लिक प्लेस के वहां पे लगाए हुए रहते हैं in English. If you can go to any kind of zoo, museum में चले जाते हो आप, अदरवाइज if you can, अगर आप किसी थिएटर में जाते हो, ठीक है, मूवी सिनेमा घर में जाते हो या फिर मॉल में जा रहे हो आप, ठीक है, तो वहां पे ये चीजें लिखी हुई होती है, तो इसका मतलब आपको समझ में आने के लिए ये सेंटेंसेस काफी हेल्प करेंगे। यानी कि नो स्मोकिंग अगर लिखा है तो वहां पे आपको सिगरेट नहीं पीना है। अगर आपको कहना है कि मुझे अब जाना होगा तो उसके लिए आप कैसे कहोगे that is I have to go now. I have to go now यानी कि मुझे अब जाना होगा। अगर आपको कहना है कि यह एक लंबा सफर है तो आप कहोगे it's a long journey. What you can say that is it's a long journey यानी कि यह एक लंबा सफर है। हम साथ साथ चलेंगे, इसके लिए आप क्या कहोगे that is we will go together. We will go together यानी कि हम साथ साथ चलेंगे। हम समय पर पहुंच जाएंगे, इसके लिए आप क्या कहोगे that is we will reach in time या फिर we will reach on time. कोई भी आप इन ऑन कोई भी एक यहाँ पे यूज कर सकते हो preposition. We will reach in time या फिर we will reach on time, दोनों का भी मतलब होता है हम समय पर पहुंच जाएंगे। If you want to say दूसरों पर मत हंसो तो इसके लिए आप क्या कहोगे that is don't laugh at others. Don't laugh at others यानी कि दूसरों पर मत हंसो। दूसरों को परेशान न करें, इसके लिए क्या है that is don't disturb others. Don't disturb others यानी कि दूसरों को परेशान ना करें। अपना समय बर्बाद मत करो, इसके लिए आप क्या कहोगे that is don't waste your time. Don't waste your time यानी कि अपना समय बर्बाद मत करो। दूसरों के साथ झगड़ा मत करो, इसके लिए आप क्या कहोगे इंग्लिश में that is don't quarrel with others. Don't quarrel with others, quarrel का मतलब होता है कि झगड़ा करना, लड़ाई करना। So don't quarrel with others यानी कि दूसरों के साथ झगड़ा मत करो। फूल मत तोड़ो, ठीक है, फूल मत तोड़ो। अगर आपको इंग्लिश में ये कहीं पे बताना है तो आप कैसे कहोगे that is don't pluck flowers. Don't pluck flowers यानी कि फूल मत तोड़ो।
फर्श पर मत थूको, इसके लिए आप क्या कहोगे इंग्लिश में? Don't spit on the floor. What you can say that is don't spit on the floor. इसका मतलब है फर्श पर मत थूको। बेकार मत बैठो, इसके लिए क्या कहोगे आप? Don't sit idle. What you can say that is don't sit idle, यानी कि बेकार मत बैठो। अगर आपको कहना है कि मेरे पास नकद रुपए नहीं है, अगर आपके पास कैश नहीं है, so what you can say that is I don't have any cash. What you can say, I don't have any cash. If you want to say जरा रुको, तो उसके लिए आप कहोगे hold on. What you can say, hold on, यानी कि जरा रुको। क्या तुम नहीं जाओगे, इसके लिए आप क्या कैसे कहोगे क्वेश्चन अगर आपको करना है इंग्लिश में, that is won't you go. Won't you go इसका मतलब है कि क्या तुम नहीं जाओगे। क्या हम शुरू करें, अगर कोई आपको काम शुरू करना है, so what you can say, shall we begin. Shall we begin. मुझे कुछ खाने को दो, अगर आपको कह, भूख लगी है तो आप कैसे कहोगे? Give me something to eat. What you can say, give me something to eat, यानी मुझे कुछ खाने को दो। अगर आपको कहना है कि समय कितना तेजी से बीतता है, अगर आपको किसी को बताना है, ऐसे ही आप बात कर रहे हो, तो आप कैसे कहोगे? That is how time flies. How time flies यानी कि समय कितना तेजी से बीतता है। अपने आप को सुधार लो, इसके लिए आप कहोगे mend your ways. Mend your ways यानी कि अपने आप को सुधार लो। मैं तो बस मजाक कर रहा था, हम Hindi में तो कहते हैं नेचुरली, ठीक है, तो इंग्लिश में आप कैसे कहोगे? I was just joking. What you can say, I was just joking. If you want to say झगड़े का फैसला हो गया, तो आप कहोगे that is the matter ends here. The matter ends here यानी कि झगड़े का फैसला हो गया। तुम अभी तक जाग रहे हो, अगर कोई लेट नाइट तक जाग रहा है तो आप इंग्लिश में कैसे बोलोगे? That is you, you are still awake. You are still awake यानी कि तुम अभी तक जाग रहे हो। दाम गिर रहे हैं, तो उसके लिए इंग्लिश में क्या सेंटेंस है? The prices are falling. The prices are falling यानी कि दाम गिर रहे हैं। मेरा हिसाब चुका दो, तो इसके लिए आप क्या कहोगे? Clear my account. Clear my account यानी कि मेरा हिसाब चुका दो, मेरे पैसे मुझे वापस दे दो। उधार कभी मत खरीदो, <clears throat> इसके लिए आप क्या कहोगे? That is don't buy on credit. Credit यानी उधारी। Don't buy on credit यानी कि उधार कभी मत खरीदो। यह तालाब उतला है, इसके लिए आप कहोगे this pond is shallow. What you can say, this pond is shallow यानी कि यह तालाब उतला है। अगर आपको कहना है मुझे कल रात बुखार हुआ था, अगर आपकी तबीयत ठीक नहीं है, सो आप कहोगे I am not feeling well. अगर आपको बुखार था कल रात तो आप कैसे कहोगे? I had fever last night. What you can say, I had fever last night. अगर आपको कहना है कि मुझे अपने सेहत की चिंता है तो आप इंग्लिश में कैसे कह सकते हो? That is I am worried about my health. What you can say, I am worried about my health. मुझे अपने सेहत की चिंता है।
वह लंगड़ा है, उसके लिए आप क्या कहोगे? He is lame. अगर आपको ऐसा कहना है कि मुझे अक्सर कब्ज रहता है तो आप कहोगे I often have constipation. Constipation होना यानी कब्ज रहना, तो आप कैसे कह सकते हो? That is I often have constipation, यानी कि मुझे अक्सर कब्ज रहता है। अगर आपको कहना है कि मेरा पेट खराब है तो आप कहोगे my stomach is upset. What you can say? My stomach is upset, इसका मतलब है कि मेरा पेट खराब है। अगर आपको कहना है कि आपको पसीना आ रहा है तो आप कहोगे you are perspiring, you are perspiring यानी कि आपको पसीना आ रहा है। या फिर आप you are sweating भी कह सकते हो। मुझे नाव चलाना अच्छा लगता है, I like rowing, I like rowing यानी कि मुझे नाव चलाना अच्छा लगता है। उसके बाल सफेद है, ये अगर इंग्लिश में कहना तो you can say that is he has grey hair. अगर वो लड़की है तो आप कहोगे she has grey hair, ठीक है। अगर आपको कहना है कि वह हमेशा बात करती रहती है तो you can say that she always keeps on talking, she always keeps on talking यानी कि वो हमेशा बात करती रहती है। कुत्तों से सावधान रहे, बी अवेयर ऑफ डॉग्स। ये आपको कहीं कहीं यहाँ पे ये बोर्ड लगा हुआ दिखता होगा इंग्लिश में, बी अवेयर ऑफ डॉग्स, इसका मतलब रहता है कि कुत्तों से सावधान रहे। मैं इस मामले पर सोचूंगा या फिर मैं इस मामले पर सोचूंगी। अगर आप मेल फीमेल कोई भी पर्सन है सो सेंटेंस तो एक ही रहेगा, that is I will think over this matter, I will think over this matter यानी कि मैं इस मामले पर सोचूंगा या फिर सोचूंगी। अगर आपको कहना है कि आज मुझे बहुत काम है so you can say I am very busy today. What you can say? I am very busy today. भरोसा रखो, इसके लिए आप कह सकते हो रेस्ट एश्योर्ड। रेस्ट एश्योर्ड यानी कि भरोसा रखो या फिर भरोसा रखिए। अगर आपको कहना है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई तो इसके लिए इंग्लिश में आप कैसे क्वेश्चन करोगे? How dare you, how dare are you यानी कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। क्या बकवास है, इसके लिए आप कहोगे what nonsense, what nonsense. If you want to say शायद अब बारिश हो तो आप कह सकते हो it may rain now, ठीक है, यानी कि आप अंदाज लगा रहे हो कि अब शायद बारिश होगी, यानी कि it may rain now. ठंडी ठंडी हवा चल रही है, ये अगर इंग्लिश में बताना है तो आप कहोगे cool breeze is blowing now, cool breeze is blowing now. अगर आपने कहना है कि मुझे ऐसा लगता है तो आप कहोगे I suppose so. If you want to say मुझे बहुत भूख लगी है तो आप कहोगे I am starving, I am starving यानी कि मुझे बहुत भूख लगी है। अगर आपको कहना है कि मेरा यह मतलब नहीं है, ठीक है, आप Hindi में कहते हो ना कि मेरे कहने का ये मतलब नहीं है, सो इसके लिए आप इंग्लिश में सेंटेंस क्या यूज करोगे? I don't mean it, I don't mean it.
और आप कहते हो ना you are so mean, तो उसका मतलब होता है कि तुम बहुत मतलबी हो, ठीक है। सो आई होप कि ये जो डेली यूज सेंटेंसेस हैं जो आपको इंग्लिश सीखने के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहेंगे। सो ये हमारा कम ड्यूरेशन में ज्यादा से ज्यादा सेंटेंसेस एंड इंपॉर्टेंट वर्ड्स हम कवर अप कर रहे हैं। सो ये सीरीज मैंने स्टार्ट की है और this is the free of cost lectures and yes of course आपको किसी भी प्रकार का कोई भी पैसा हमारे चैनल के द्वारा अगर कभी भी कहीं पे भी मांगा जाता है तो आपको नहीं देना है, because this is an free educational channel और ये यूट्यूब पे आपका फ्री एजुकेशन प्लेटफॉर्म है। We are running this channel from 2016 और ये हमारा बहुत ही पुराना चैनल है। So be aware about the fraudulents और ये जो लेक्चर्स है ये सभी के सभी आप हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेटफॉर्म में फ्री ऑफ कॉस्ट में देख सकते हो। सो डेली यूज सेंटेंसेस की जो सीरीज हमने स्टार्ट की है तो वो अगर आपको ऐसे ही कंटिन्यू लेक्चर्स देखने हैं तो आपको चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना पड़ेगा। आप प्लेलिस्ट में जाके लिंक चेक कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक चेक करो प्लेलिस्ट का, और ऊपर आई बटन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। So I hope you will take care about yourself and yes of course we will meet soon. हम जल्द ही मिलेंगे नए लेक्चर में with some interesting words, with some interesting things, ठीक है। सो तब तक के लिए take care of yourself, thank you so much and bye bye.